Hello friends, how are you? I hope you are all well. मैं राम कुमार भारती, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है काफ़ी इंटरेस्टिंग, जिसे हम टोनोमेट्री के नाम से जानते हैं। टोनोमेट्री क्या होता है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। And types of tonometer, tonometer के टाइप्स कितने प्रकार के होते हैं, कौन कौन से टोनोमीटर होते हैं, मैं उसके बारे में जिक्र करूंगा। And what is schiotz tonometer, इसमें एक schiotz tonometer है वो क्या है उसके बारे में खास करके इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। And parts of schiotz tonometer, schiotz tonometer के कौन कौन से parts हैं, और लास्टली हम लोग देखेंगे कि इस schiotz Tonometery को हम लोग आखिर करते कैसे हैं, तो इसका procedure के बारे में जिक्र किया हूँ। तो चलिए बिना किसी देर किए अपना टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। तो let's start our topic now, schiotz tonometer. तो इस स्लाइड्स में सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि आखिर टोनोमीटर क्या होता है, टोनोमीटर का मतलब क्या होता है उसके बारे में एक बार जान लेते हैं। तो देखिए कि जो टोनोमीटर है, it is an ophthalmic instrument which is use measure intraocular pressure ten to twenty one mm of H G. मतलब टोनोमीटर जो है एक ऑप्थेल्मिक इंस्ट्रूमेंट है। अब ऑप्थेल्मिक इंस्ट्रूमेंट कहने का मतलब ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो आई के लिए इस्तेमाल होता है, आँख के लिए इस्तेमाल होता है, उसे हम ऑप्थेल्मिक इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं। तो टोनोमीटर जो है एक ऑप्थेल्मिक इंस्ट्रूमेंट है जिसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं। आँख के अंदर एक प्रेशर होता है जिसका नाम होता है intraocular pressure, उसको मेजर करने के लिए हम लोग टोनोमीटर करवाते हैं या करते हैं। और नॉर्मल वैल्यू जो होता है आपका intraocular pressure का, वो जो होता है वो दस से इक्कीस एम एम ऑफ एच जी होता है। अगर किसी पेशेंट्स का हमने टोनोमेट्री किया है और उसका मेजरमेंट हमें दस से इक्कीस एम एम के बीच में दिखता है तो माना जाता है कि वो उसका प्रेशर क्या है, आँख का नॉर्मल है। लेकिन इससे ज़्यादा अगर होगा तो intraocular pressure क्या होगा, बढ़ा होगा, जिससे क्या हो सकता है, ग्लूकोमा का चांसेस हो सकता है। Then अब हम देखेंगे टाइप्स ऑफ टोनोमीटर। टोनोमीटर कितने प्रकार के होते हैं, तो जो जनरली जो टोनोमीटर है वो दो प्रकार के होते हैं, एक कॉन्टैक्ट टोनोमीटर और दूसरा non contact tonometer. Contact tonometer वैसा टोनोमीटर जिसमें हम क्या करते हैं, कॉन्टैक्ट करके intraocular pressure हम लोग निकालते हैं, वो कॉन्टैक्ट टोनोमीटर में आ जाएगा। और नॉन कॉन्टैक्ट मतलब बिना कॉर्निया को टच किए क्या करते हैं हम, intraocular pressure निकाल लेते हैं, वैसा इंस्ट्रूमेंट जो है या वैसा मशीन जो है वो किस में आएगा, नॉन कॉन्टैक्ट में आएगा। Then इस स्लाइड्स में हम देखेंगे कि जो कॉन्टैक्ट टोनोमीटर होते हैं उसमें दो टोनोमीटर आते हैं। एक होता है गोल्ड्समैन एप्लिनेशन टोनोमीटर जिसे जी ए टी कहते हैं, और दूसरा indentation Tonometer जिसे हम schiotz Tonometer के नाम से जानते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं schiotz Tonometery के बारे में आपको बताने जा रहा हूं, लेकिन पहले इस स्लाइड्स को देख लीजिए कि गोल्ड्समैन एप्लिनेशन Tonometery क्या है। कॉन्टैक्ट टोनोमीटर है जिसमें कुछ इंस्ट्रूमेंट आते हैं जैसे Perkins applanation tonometer, pneumatic tonometer and Tono-Pen. यह टोनोमीटर्स हैं जो क्या करता है, आई में इंट्राओकुलर प्रेशर्स को मेज़र करने के लिए यूज़ किया जाता है। Then इस स्लाइड्स में देखिए जिसकी हम जिक्र कर रहे थे कि कॉन्टैक्ट टोनोमीटर में दो टोनोमेट्री, पहला गोल्ड्समैन्स एप्लिनेशन टोनोमेट्री और दूसरा indentation tonometer, जिसे हम schiotz के नाम से भी जानते हैं। तो ये दो कॉन्टैक्ट टोनोमीटर हैं। Then अब हम देखेंगे टोनोमीटर का जो दूसरा पार्ट होता है नॉन कॉन्टैक्ट टोनोमीटर। तो नॉन कॉन्टैक्ट टोनोमीटर वैसा टोनोमीटर है जिसमें हम बिना कॉर्निया को टच किए या बिना कॉर्निया का कॉन्टैक्ट किए क्या करते हैं, intraocular pressure मेजर कर लेते हैं, उसे हम नॉन कॉन्टैक्ट टोनोमीटर कहते हैं। तो इसके लिए हमारे पास कुछ मशीन्स अवेलेबल हैं जिसे हम NCT मशीन्स कहते हैं। यह एक नॉन कॉन्टैक्ट टोनोमीटरी मशीन है जो क्या करता है, इंट्राओकुलर प्रेशर को मेज़र करता है। और एक और इंस्ट्रूमेंट है जैसे पल्स एयर टोनोमीटर, इसके थ्रू भी हम क्या कर सकते हैं, बिना कॉन्टैक्ट के इंट्राओकुलर प्रेशर मेजर कर सकते हैं। तो आज का इस वीडियो जो है हमारा वो है indentation Tonometer के बारे में। तो यह एक कॉन्टैक्ट टोनोमीटर है, उसके बारे में देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट इसमें कि it is also known as schiotz tonometer. इसको हम लोग क्या करते हैं, schiotz tonometer के नाम से भी जानते हैं। And indentation impression tonometry is based on fundamental fact. जो इंडेंटेशंस है उसे इम्प्रेशंस भी कहते हैं। ये टोनोमेट्री मौलिक तथ्य पर आधारित होता है, फंडामेंटल फैक्ट पर आधारित होता है। इंडेंटेशंस का मतलब इम्प्रेशन होता है, इम्प्रेशंस का मतलब होता है किसी चीज़ पर प्रेशर बनाना, दबाव बनाना। Then अब हम बात करेंगे इसका प्रिंसिपल के बारे में, indentation Tonometer और schiotz tonometer के प्रिंसिपल के बारे में। तो इसमें देखते हैं कि it is based on fact that when the plunger will indent soft eye more than hard eye. मतलब यह इस तथ्य पर आधारित है कि जब प्लंजर हार्ड आई की तुलना में सॉफ्ट आई को अधिक इंडेड करेगा। यहाँ इंडेड करे का मतलब से पहले जान लेते हैं कि प्लंजर प्लंजर जब हम बताएंगे पार्ट्स ऑफ टोनोमीटर में तो वहाँ पे क्लियर हो जाएगा, लेकिन यहाँ प्रिंसिपल समझिए कि अगर किसी का हार्ड आई है तो प्लंजर क्या करेगा, कम से कम इंडेड करेगा, कम से कम दबेगा। लेकिन अगर किसी का सॉफ्ट आई है तो उसमें जो प्लंजर रहेगा वो बहुत ज़्यादा क्या करेगा, इंड करेगा, बहुत ज़्यादा दबेगा।
Then अब हम बात करेंगे parts of schiotz tonometer. Schiotz tonometer के कौन कौन से पार्ट है उसके बारे में। जैसा कि इमेज में आपको दिखाई दे रहा है एक इंस्ट्रूमेंट, ये है आपका schiotz tonometer. यह एक क्या है, ऑप्थेल्मिक इंस्ट्रूमेंट है, कॉन्टैक्ट टोनोमीटर है, जो क्या करता है, इंट्राओकुलर प्रेशर को मेजर करता है। इसमें कुछ पार्ट्स देखिए जो प्राइमरी है, जैसे स्केल देख लीजिए, आपका कांटा कितना पर जाकर रुका है, इसी रीडिंग के थ्रू क्या कर सकते हैं आप, कन्वर्जन चार्ट्स निकाल करके उसमें देख करके इंट्राओकुलर प्रेशर बता सकते हैं। इसमें एक नीडल है जो क्या करता है, डिटेक्ट करता है आपका कि कितना पर जाकर वो स्केल पर रुका है। फिर इसमें कुछ वेट्स होते हैं, जैसे पाँच पॉइंट पाँच ग्राम का वेट्स आपका प्लंजर में ही फिक्स दिखता है, ठीक जैसा इमेज में दिख रहा है। और दो वेट्स एक्स्ट्रा आपका schiotz बॉक्स में रहते हैं, एक होते हैं सेवन पॉइंट फाइव ग्राम्स के, एक टेन ग्राम्स के, एक फिफ्टीन ग्राम्स के, तीन वेट्स एक्स्ट्रा होते हैं। इसमें आपका एक लीवर आर्म दिख रहा है, एक प्लंजर दिख रहा है, पीछे प्रिंसिपल में हम जिस प्लंजर का जिक्र कर रहे थे ये वही प्लंजर है जो क्या करता है, सॉफ्ट आई में ज़्यादा इंड होता है, ज़्यादा दबता है, और हार्ड आई में क्या होता है, कम इंड करता है। फिर एक होल्डर रहता है जो क्या करता है, इंस्ट्रूमेंट्स को पकड़ने के लिए यूज़ करते हैं। इसमें एक बैरल लगा होता है और लास्टली फुट प्लेट जिसको हम लोग क्या करते हैं, कॉर्निया के ऊपर रखते हैं, और उसके नीचे एक टिप दिख रहा है वो आपका प्लंजर का है। और लास्टली इसमें एक टेस्ट ब्लॉक रहता है आपका schiotz बॉक्स में। आप सारा सेटअप कर चुके हैं अगर schiotz tonometer का, तो आप डायरेक्ट पेशेंट्स पे चेक करने से बेहतर है क्या कर ले, इसको हम टेस्ट कर लें। तो टेस्ट करने के लिए क्या करेंगे, हम schiotz tonometer को टेस्ट ब्लॉक के ऊपर रखेंगे। अगर ये आपका नीडल जीरो पर दिखा रहा है तो आपका टोनोमीटर बिल्कुल करेक्ट सेट है, आप पेशेंट्स पे कर सकते हैं, बिल्कुल सही काम करेगा। लेकिन अगर आपका ये नीडल एक या दो बता रहा है टेस्ट ब्लॉक पर रखने के बाद, तो आपका schiotz tonometer सही तरीके से सेट नहीं है, उसे दोबारा सेट करेंगे और फिर से टेस्ट ब्लॉक इस्तेमाल करेंगे। Then इस स्लाइड्स में हम थोड़ा डिटेल में जानेंगे primary parts of schiotz tonometry. कुछ प्राइमरी parts है जैसे handle, foot plate, plunger and weight, उसके बारे में जो बहुत ज़रूरी है। पहला हैंडल, हैंडल के बारे में देख लीजिए कि for holding the instrument in vertical positions on the cornea. ये जो हैंडल है आपका schiotz Tonometery में वो क्या करता है, इंस्ट्रूमेंट को होल्ड करके रखता है वर्टिकली पोजीशंस पे जब हम कॉर्निया के ऊपर रखते हैं, ठीक। एंड फुट प्लेट का जो काम है आपका which rest the cornea, जो फुट प्लेट है आपका schiotz tonometer में वो क्या करता है, उसी को हम लोग कॉर्निया के ऊपर रखते हैं। एंड प्लंजर देखिए कि which move freely within a shaft in foot plate, मतलब जो आपका प्लंजर है वो बहुत इजीली मूव करता है, फ्रीली मूव करता है शाफ्ट इन फुट प्लेट के कारण, फुट प्लेट के कारण। लास्टली देखेंगे वेट के बारे में, तो इसमें a five point five gram weight is permanently fix to the plunger, मतलब इसमें जो साढ़े पाँच ग्राम का जो वेट होता है वो ऑलरेडी फिक्स रहता है प्लंजर में, ठीक। And which can be increase to seven point five, ten grams and fifteen grams. अगर आपको ज़रूरत पड़े intra ocular pressure करते समय schiotz से, तो आप क्या कर सकते हैं, वेट को इंक्रीज कर सकते हैं। जो एक्स्ट्रा वेट अवेलेबल होते हैं बॉक्स में वो सेवन पॉइंट फाइव ग्राम्स के होते हैं, टेन ग्राम्स के होते हैं एंड फिफ्टीन ग्राम्स के होते हैं। Then इस स्लाइड्स में अब हम लास्टली देखेंगे टेक्निक ऑफ schiotz Tonometery या procedure of schiotz tonometry. Schiotz tonometry करने का क्या तरीका हो सकता है, तो इसमें फर्स्ट पॉइंट देखिए कि before tonometer the foot plate and lower ends of the plunger should be sterilize for repeated use in multiple patient. मतलब टोनोमेट्री करने से पहले हमें क्या करना चाहिए, foot plate and lower end of plunger जो है उसको क्या करना चाहिए, स्टरलाइज करना चाहिए, क्योंकि हम कई पेशेंट्स पे उसका यूज़ करते हैं। तो नए पेशेंट्स पर टोनोमेट्री करने से पहले क्या कर लें, हम एक बार स्टरलाइज कर लेना चाहिए।
Then it can sterilize by dipping the foot plate in either absolute alcohol, acetone और by heating the foot plate in the flame of spirit. तो मतलब जो टोनोमीटर है schiotz tonometer, उसको स्टरलाइज कैसे कर सकते हैं, तो हम फुट प्लेट को क्या कर सकते हैं, डिप कर सकते हैं आपका एब्सोल्यूट अल्कोहल के सॉल्यूशंस में, एसीटोन के सॉल्यूशंस में क्या कर देंगे, जो फुट प्लेट होता है टोनोमीटर का उसको उसमें डिप करेंगे, डुबाएंगे कुछ देर के लिए, उससे क्या हो जाएगा, वो स्टरलाइज हो जाएगा। और अगर वो नहीं कर सकते हैं तो क्या कर सकते हैं, एक कॉटन लेंगे, उस पर हम स्प्रिट लेंगे और उस पर हम क्या कर देंगे, उसमें फायर कर देंगे, आग लगा देंगे और कुछ देर के लिए क्या करेंगे, अपना टोनोमेट्री का जो एंड होता है फुट प्लेट का उसको हीट करेंगे, उससे भी क्या मेरा schiotz Tonometery क्या हो जाएगा, स्टरलाइज हो जाएगा। Then third point is after anaesthesia the cornea with paracaine zero point five percent, lignocaine four percent topically, patient is made to lie in supine on a couch. मतलब जब इंस्ट्रूमेंट को स्टरलाइज कर लेंगे उसके बाद हम क्या करते हैं, पेशेंट्स के जिस आई का करना है उस आई को सुन करेंगे, एनेस्थेसिया देंगे, वो भी टॉपिकल एनेस्थेसिया। तो कुछ टॉपिकल एनेस्थेटिक ड्रॉप्स होते हैं हमारे पास, जैसे lignocaine four percent and proparacaine zero point five percent patients के आई में डाल देंगे एक से दो बूंद। उसके बाद पेशेंट्स को क्या करेंगे, एक काउच पर लिटा देंगे, सोने को बोलेंगे
सुपाइन पोजीशंस में Then lastly and instructed to fix at target on the ceilings and then examiner separate the lids with left hand.
सर के तरफ से।
फिर हम क्या करेंगे, पेशेंट्स को इंस्ट्रक्ट करेंगे कि पेशेंट जो है वो क्या करे, बिल्कुल छत के सीलिंग को देखे, और जो एग्जामिनर परफॉर्म करते रहेगा टोनोमीट्री वो क्या करेगा, अपने लेफ्ट हैंड से उसके दोनों आईलिड को क्या करेगा, सेपरेट करेगा, अलग करेगा। Then इस स्लाइड्स में देखेंगे and gently rest the foot plate of tonometer the vertically on the centre of cornea. मतलब एग्जामिनर जब लेफ्ट हैंड से सेपरेट कर दिया बोथ बोथ आईलिड को, तो फिर राइट हैंड में जो आपका schiotz tonometer वो पकड़ा रहेगा उसको क्या करेगा, कॉर्निया के सेंटर पर वर्टिकली पोजीशंस पर बहुत ध्यानपूर्वक क्या करेगा, रखेगा schiotz tonometer को। And then reading on a scale is recorded as soon as the needle become steady. The deflections of lever is between three and four.
उसके बाद एग्जामिनर जो रहेगा वो नीडल के ऊपर नज़र बनाए रखेगा, तीन बारी उठाएगा आपका प्लंजर को, तीन बारी कॉर्निया के ऊपर रखेगा। अगर जो नीडल है वो एक ही पॉइंट पर बार बार जा रहा है, मतलब वही उसका क्या हो गया, आपका मेजरमेंट हो गया। और मान लीजिए जो डिफ्लेक्शन है लीवर का वो चार पर दिखा रहा है, जो कांटा है आपका मीटर का स्केल का वो चार पर दिखा रहा है, तो हमारे पास सीओ बॉक्स में एक चार्ट होता है जिसे कन्वर्जेंस चार्ट बोलते हैं। उस चार्ट में हम देखेंगे कि जो चार का वैल्यू है वो कितना दिखा रहा है। तो इस चार का वैल्यू उस कन्वर्जेंस के अनुसार बीस दिखाएगा, बीस एम एम ऑफ एच जी जैसा आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा। लेकिन अगर हम प्लंजर को या फुट प्लेट को कॉर्निया के ऊपर रखे हैं और जो आपका रीडिंग ऑन स्केल है, लीवर का डिफ्लेक्शंस है, वो तीन से कम आएगा तो हम क्या करेंगे, उसमें जो वेट होता है हमारा, वेट को ऐड करेंगे। जब भी तीन के नीचे का डिफ्लेक्शन दिखे या लीवर पर बार बार तीन दिखे टोनोमेट्री में, तो हम क्या करेंगे, उसमें जो वेट होता है आपका बॉक्स में सेवन पॉइंट फाइव ग्राम्स का, वो ऐड करेंगे और फिर से हम क्या करेंगे, उसका इंट्राओकुलर प्रेशर चेक करेंगे। और जैसे ही वो तीन से ज़्यादा आएगा और बार बार कांटा एक ही नंबर पर जाएगा तो वही नंबर जो लीवर पर आएगा वही नंबर इसका क्या हो जाएगा, इंट्राओकुलर प्रेशर का नंबर रहेगा, जो कन्वर्जेंस चार्ट में हम देख करके फिर पेपर पर लिखेंगे, जैसा कि हमने पीछे आपको बताया। Then उसके बाद in the end tonometer is lifted and drop antibiotic is install after complete this process. जब ये प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो जाएगा टोनोमेट्री का, तो उसके बाद क्या करेंगे हम, उस पेशेंट्स के जिस आई में टोनोमेट्री की है उस आई में एंटीबायोटिक ड्रॉप इंस्टॉल कर देंगे, ताकि schiotz के कॉन्टैक्ट से जो अब्रेजन्स या कुछ परेशानी कॉर्निया में आई हो तो क्या हो जाए, हील हो जाए, ठीक हो जाए। Then lastly अब हम देखेंगे advantage and disadvantage schiotz tonometer का। तो जो एडवांटेज है उसके बारे में देख लेते हैं कि that is cheap and handy method to measure intraocular pressure. मतलब ये सबसे सस्ता और हैंडी मेथड है, मतलब हाथ के द्वारा इस्तेमाल करने वाला एक मेजरमेंट है इंट्राओकुलर प्रेशर मेजर करने के लिए। एंड सेकेंड पॉइंट देखिए कि this is also easy way to use this instrument. यह क्या है, एक बहुत ही आसान तरीका है आपका इंट्राओकुलर प्रेशर नापने का। और डिसएडवांटेज की बात करेंगे तो it give a false reading when use in eye with abnormal scleral rigidity. अगर किसी का स्क्लेरल रिजिडिटी है, स्क्लेरा में तनाव है या स्क्लेरा में ट्रेजियम हो या कोई और बीमारी हो, उसके कारण क्या करता है, स्क्लेरल रिजिडिटी के कारण इसका रीडिंग गलत होता है। एंड कॉर्नियल अब्रेजन्स, कॉर्निया के ऊपर इसको हम रखते हैं जिससे क्या हो जाता है, कॉर्निया का जो एपिथेलियम होता है वो डैमेज हो जाता है, तो कॉर्नियल अब्रेजन्स भी हो सकता है। यही इसका डिसएडवांटेज है। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी। अगर ये समझ आई है ये टॉपिक तो मेरा एक क्वेश्चन का आंसर करिएगा कि if I perform schiotz tonometry any patients then his reading on a scale is five millimeters with seven point five grams weight, so what is his intraocular pressure. अगर मैं किसी भी मरीज का schiotz Tonometery करता हूँ तो स्केल्स पर उसकी रीडिंग सेवन पॉइंट फाइव ग्राम वजन के साथ फाइव एम एम आता है, तो उसका इंट्राओकुलर प्रेशर क्या होगा? अगर आपको पता हो तो अपना आंसर्स कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कर दें। उम्मीद करता हूँ आपको यह टॉपिक समझ में आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you very much.